हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। My name is CA Katik and इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कंपनीज ऑडिटर्स रिपोर्ट ऑर्डर का पार्ट 2। पार्ट 1 की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इनकेस आपने वो नहीं देखी है। एंड पार्ट 2 में हम देखने वाले हैं कि इस ऑर्डर में क्या क्या मैटर्स कवर होते हैं। जिसने पार्ट 1 नहीं देखा है, I would suggest कि वो पार्ट 1 पहले जाके देख ले, उसके बेसिस पे उसको पार्ट 2 थोड़ा आसान हो जाएगा समझना। आइए पार्ट 2 पे आते हैं। पार्ट 2 में हम देखने वाले हैं कि इस ऑर्डर में क्या क्या मैटर्स कवर होते हैं। सो इस ऑर्डर में टोटल मिला के 16 मैटर्स हैं जो स्पेसिफाई किए गए हैं। अब देखो, इसको हम याद कर सकते हैं with the help of this hand. चलो सब बच्चे अपना अपना हाथ निकालो, हाथ पे ये लिखना चालू कर दो। F पहला, उसके बाद I, उसके बाद L, L, D, C। पहले हम इन 6 पे आएंगे, उसके बाद हम बाकियों पे आएंगे। ओके, सो अपने हाथ की उंगलियों पे बच्चों लिखो FILLDC। Exam में नहीं लिख के जाना, ये आपको बस याद करने के लिए अभी, ठीक है, कभी एग्जाम में लिख जाओ। सो ये देखो <clears throat> fixed asset, पहला पॉइंट इसमें क्या आता है? सो पहला पॉइंट इसमें क्या आता है? पहला पॉइंट इसमें आता है फिक्स्ड असेट। पहला मैटर जिसपे उसको रिपोर्ट करना होगा वो क्या है? फिक्स्ड असेट है। हम देखेंगे क्या क्या है उस पर, बट अभी हम क्विकली देख लेते हैं कि ये 6 पॉइंट्स हैं क्या। सेकंड क्या है? सेकंड है आई। आई का मतलब है इन्वेंट्री। सो सेकंड पॉइंट जिस पे उसको रिपोर्ट करना है वो है इन्वेंट्री, मतलब कि स्टॉक। थर्ड है लोन, चौथा भी लोन है। दोनों में अलग अलग पॉइंटर्स हैं जो आपको डिस्कस करने होंगे। उसके बाद फिफ्थ आता है आपका डी। डी का मतलब यहाँ पे है डिपॉजिट्स। सो आप सबको मालूम होगा कि कंपनी पब्लिक डिपॉजिट्स एक्सेप्ट कर सकती है। सो ये जो फिफ्थ पॉइंट है ये उसी को लेके बनाया गया है। उसके बाद सिक्स पॉइंट है आपका सी। सी का मतलब है यहाँ पे कॉस्ट रिकॉर्ड्स, जो आपको मालूम होगा सेक्शन 148 में एक कंपनी को मेंटेन करने होते हैं। ओके, सो इसको याद कैसे किया जाएगा? फिल डीसी, इसका शॉर्ट फॉर्म बन गया पहले 6 पॉइंट्स का। फिल का तो हम सबको मीनिंग मालूम ही है, डीसी कुछ बच्चों को नहीं मालूम होगा। डीसी एक कॉमिक्स है। बैटमैन देखी है? नहीं देखी, कमाल है। सुपरमैन तो देखी होगी, नहीं देखी? जाओ देखो नालायको, अभी नहीं, एग्जाम्स के बाद। ये जो मूवीज हैं ये डीसी कॉमिक्स में ही हैं। ऐसे एक मार्वल कॉमिक भी है जिसकी अभी अभी मूवी भी आई थी, एवेंजर्स। सो ये दो अलग अलग टाइप की कॉमिक हैं। सो मुद्दे की बात यह है कि DC is a type of comic, so उससे आपको याद हो जाना चाहिए। सो फिल डीसी आपका इसका शॉर्ट फॉर्म बन गया। अब उसमें आते हैं डिटेल पे। एफ क्या था? एफ था आपका फिक्स्ड असेट। ओके, इसमें आपको 3 चीजें चेक करनी है बच्चों, 3 चीजें। वो 3 चीजें क्या हैं? पहला है कि इस फिक्स्ड असेट को लेके क्या कंपनी ने ढंग से रिकॉर्ड्स बनाए हुए हैं।
एंड ढंग से रिकॉर्ड्स बनाए हुए हैं का क्या मतलब है? दो ही चीजें होती हैं, एक होती है क्वांटिटी, एक होती है क्वालिटी। क्वालिटी से यहाँ पे मतलब है सिचुएशन। सो आपको जो इसने ऑर्डर में वर्ड यूज किया है वो क्या है? Situation. Essentially it means quality. So दो चीजें, क्वांटिटी एंड क्वालिटी जो है उसका रिकॉर्ड ढंग से मेंटेन होता हो for the fixed asset. This is the first point that you have to check. Second point, क्या फिक्स्ड एसेट का फिजिकल वेरिफिकेशन एक रीजनेबल इंटरवल पे होता है? देखो फिक्स्ड एसेट किसकी है? कंपनी की है। सो कंपनी को भी तो एक आईसी मेंटेन करना चाहिए, इंटरनल कंट्रोल के जो उसकी फिक्स्ड एसेट है महीने में एक बार, क्वार्टर में एक बार चेक हो जानी चाहिए, फिजिकल वेरिफिकेशन हो जाना चाहिए। सो आपको क्या चेक करना है यहाँ पे? आपको जाके फिजिकली वेरीफाई नहीं करना खुद से। आपका काम ये है कि आपको ये देखना है कि कंपनी फिजिकल वेरिफिकेशन एक रीजनेबल इंटरवल पे करती है कि नहीं करती है। ओके चलो ठीक है, मान लिया किया। करने के बाद क्या हो सकता है, उसको कोई डिस्क्रिपेंसी मिल सकती है? जी हाँ मिल सकती है। सो वो डिस्क्रिपेंसी को वो कैसे रिपोर्ट करता है वो देखोगे। सो डिस्क्रिपेंसी है तो पहले तो वो बताओगे कि कोई डिस्क्रिपेंसी मिली क्या, उसके बाद बताओगे कि क्या उसको ढंग से डील किया गया या नहीं किया गया। सो ये हो गए दो points that you have to check in fixed asset. Third point इसमें आता है इमूवेबल प्रॉपर्टी को लेके कि उसका टाइटल डीड एग्जिस्ट करता है। Okay, and is it in the name of the company और someone else? That particular case you have to mention here. In case company का एसेट है लेकिन उसका जो टाइटल का डीड है वो है in the name of someone else, तो आपको वो यहाँ पे दिखाना होगा, तो आपको वो यहाँ पे रिपोर्ट करना होगा। सेकंड पॉइंट आपका आता है इन्वेंट्री को लेके। जो पॉइंट्स आपने फिजिकल वेरिफिकेशन को लेके फिक्स्ड एसेट में चेक किए थे वही पॉइंट्स आपको यहाँ पे इन्वेंट्री को लेके चेक करने हैं। यही वाले पॉइंट्स सेम टू सेम यहाँ पे हैं। ओके, उसके अलावा कुछ नहीं देखना as per this order. Third point loan. Third point क्या था? Loan, FIL। उसको सबसे पहले देखना है कि क्या कंपनी ने कोई लोन दिया है टू एनी पार्टी जो कि मेंशन्ड है किसमें, सेक्शन 189 में। सेक्शन 189 में मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं, इसमें वो वाली एंटिटीज होंगी जो कि रिलेटेड पार्टी है to the company. So in case इनको कोई लोन दिया हुआ है तो आपको पहले यहाँ पे स्पेसिफाई करना होगा कि हाँ जी लोन दिया है। उसके बाद आपको बतानी होगी ये तीन चीजें। पहले आप बताओगे कि वो जो लोन है उसकी कंडीशन कंपनी के इंटरेस्ट के अगेंस्ट तो नहीं है, whether it is not prejudicial, मतलब कि खिलाफ, उसके हित में ना हो। So whether it is not prejudicial to the interest of the company. Okay, second बताओगे कि ये जो लोन दिया है इसका कोई रीपेमेंट शेड्यूल है।
As per the loan agreement होना चाहिए कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है, आपका जो इंटरेस्ट अमाउंट है, वो कैसे कैसे रीपे होगा, कैसे कैसे उसको वापस से पे किया जाएगा। एंड क्या आपकी वो जो रिसीट्स हैं, ये जो रीपेमेंट की आपकी रिसीट्स हैं, क्या वो आपके पास रेगुलर आती हैं? फाइन। थर्ड, इन केस कोई अमाउंट ओवरड्यू है, इन केस कोई अमाउंट ओवरड्यू है एंड ओवरड्यू है फॉर मोर देन 90 डेज, तो भाई साहब आप यहाँ पे रिपोर्ट करने वाले हो कि कितना वो अमाउंट है जो ओवरड्यू है for more than 90 days. And आपको ये भी बताना होगा कि क्या कंपनी ने उस अमाउंट को रिकवर करने के लिए कुछ स्टेप्स लिए हैं या नहीं लिए हैं। चौथी बात आती है आपकी लोन को लेके। अब इसमें क्या दिखाओगे? इसमें आपको ये बताना होता है कि ये जो लोन्स हैं, जो कंपनी की इन्वेस्टमेंट्स हैं, गारंटी हैं, सिक्योरिटी हैं, whether or not they comply with the section of 185 and 186। इसमें आपको कुछ स्पेसिफाइड पर्सन्स को लोन देने से मना किया हुआ है, सिंपल सी बात है। सो आपको ये चेक करना होगा कि कहीं उन बंदों को लोन तो नहीं मिला। एंड आपको ये भी बताया गया कि उन बंदों को जनरली मना है, कुछ केसेस ऐसे भी बताए गए हैं जहां पे आपको लोन देना मना है except if you satisfy certain conditions. So आपको बेसिकली वो सब चेक करना है कि इसने बेसिकली 185 एंड 186 को कंप्लाई किया या नहीं किया। इनकेस नहीं किया है तो आप उस नॉन कंप्लायंस की डिटेल इस रिपोर्ट में दिखाने वाले हो। ये आपका हो गया फिल। अब हम आते हैं डीसी पे। डीसी क्या है? D stands for deposits. Okay, उसमें क्या आता है पॉइंट? पहला आपका पॉइंट आता है कि क्या ये कंपनी किसी से पब्लिक डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करती है? If the answer is yes तो आप यहाँ पे रिपोर्ट कर दोगे। ओके, उसके अलावा इन केस एक्सेप्ट करती है तो आप ये भी बताओगे कि क्या ये कंप्लाई करती है with respect to what, directives of Reserve Bank of India. उसके अलावा सेक्शन 73 से लेके 76 तक, उसके अलावा बाकी जो भी प्रोविजंस इसके केस में अप्लाई होते हैं उनसे। In case it doesn't comply तो आप बताओगे कि किस टाइप का कॉन्ट्रावेंशन है, किस टाइप का नॉन कंप्लायंस है। ये हो गया आपका पहला मैटर जो आपके फिफ्थ पॉइंट में रिपोर्ट होगा। आपका ये सेकंड पॉइंट आता है जो आपके फिफ्थ पॉइंट में रिपोर्ट होगा, वो क्या है? सो आप कह सकते हो ये है 5-1, ये है 5-2। 5-2 में क्या है? Whether there is any order passed by Company Law Board, National Company Law Tribunal NCLT। Third क्या है? कोर्ट। एंड चौथा क्या है? Any tribunal. In case कोई ऑर्डर पास हुआ है तो क्या इस कंपनी ने उसे कंप्लाई किया है, आप उस पर यहाँ पे रिपोर्ट करते हो। ये हो गया आपका fifth point. So fifth point आपका हो गया डिपॉजिट्स। सिक्स पॉइंट आते हैं, सिक्स पॉइंट आपका है कॉस्ट रिकॉर्ड्स को लेके। इसमें आप क्या बताते हो? इसमें बहुत ही सिंपल सा पॉइंट है। इसमें आप बस ये बताते हो कि कंपनी ने कॉस्ट रिकॉर्ड्स मेंटेन किए हुए हैं क्या, बनाए हैं एंड मेंटेन किए हुए हैं क्या, as per section 148(1) of Companies Act 2013। ये हो गए आपके पहले 6 पॉइंट्स। ओके, अब हम आते हैं आपके 7th, 8th और 9th point पे। इन तीनों पे ये क्या है?
सेवेंथ पॉइंट है आपका SD, eighth point है आपका LD and ninth point है आपका IPO, FPO and इसमें हम साथ में लिख देते हैं टर्म लोन्स भी। SD का मतलब है स्टैट्यूटरी ड्यूज। ओके, मतलब कि ये जो टैक्सेस वगैरह पे करती होगी वो किसमें आ गए, सेवेंथ पॉइंट में आ गए। एट्थ पॉइंट क्या है, LD, मतलब कि लोन डिफॉल्ट। तो तीन पॉइंट बच्चों देखो लोन पे है। सो आपका एट्थ पॉइंट क्या है, लोन डिफॉल्ट। नाइन्थ पॉइंट क्या है, IPO, FPO या टर्म लोन्स को लेके पॉइंट बना हुआ है। आ जाइए, आते हैं आपके पॉइंट नंबर 7 पे, which is statutory dues. क्या लिखा है इसमें, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या लिखा है इसमें, देखो होता क्या है, एक तो स्टैट्यूटरी ड्यूज होते हैं जो आप मान जाते हो, जो आप पे लगे हैं और आप मान जाते हो कि हाँ भाई इसको तो पे करना है, मतलब कि अनडिस्प्यूटेड स्टैट्यूटरी ड्यूज। एक वो होते हैं जो आप पे लग तो गए लेकिन आप मानते नहीं कि आप पे लगते हैं, मतलब कि कोई लिटिगेशन चला हुआ है, वो आपका यहां पे रिपोर्ट होता है। ठीक है, सो ये दो आपके टाइप हो गए किसके, स्टैट्यूटरी ड्यूज के। ओके, तो आप पहला इसमें क्या देखते हो, सबसे पहला पॉइंट आप जो इसमें देखते हो वो देखते हो कि क्या कंपनी रेगुलर है in depositing undisputed statutory dues. उसमें क्या क्या आ जाता है बच्चों, उसमें PF, ESI, income tax, VAT, GST, customs, ये सब आ जाता है। Okay, whether the company is regular in depositing these undisputed statutory dues. In case not, अगर नहीं है तो आप बताओगे कि as on the last date of the financial year, मतलब कि 18-19 में 31 मार्च 2019 को कितना अमाउंट आउटस्टैंडिंग है फॉर मोर देन 6 मंथ्स। 6 महीने से ज्यादा आउटस्टैंडिंग अमाउंट ही यहां पे दिखाओगे। अगर वो 6 महीने से कम आउटस्टैंडिंग है as on what 31 March 2019, तो आप वो यहां पे नहीं दिखाओगे। ओके, उसके अलावा इन केस कोई डिस्प्यूटेड स्टैट्यूटरी ड्यूज है तो उसको लेके आप बताओगे कि उसमें कितना अमाउंट इन्वॉल्व है। यस, तो आप उसमें बताओगे कि उसमें कितना अमाउंट इन्वॉल्व है एंड वो किस लेवल पे पेंडिंग है, क्या वो पेंडिंग है एट एडजुडिकेशन लेवल, क्या वो कमिश्नर लेवल पे पेंडिंग है, क्या वो ट्रिब्यूनल लेवल पे पेंडिंग है, क्या वो हाई कोर्ट लेवल पे पेंडिंग है, ये सब आप उसमें बताओगे। सो ये हो गया आपका सेवेंथ पॉइंट। आठवें पॉइंट पे आते हैं। आठवां पॉइंट क्या है कि क्या कंपनी ने कोई डिफॉल्ट किया है in the repayment of any loan to any bank, FI या गवर्नमेंट या डिबेंचर होल्डर्स। यस, सो आपका आठवां पॉइंट क्या है कि क्या कंपनी ने कोई डिफॉल्ट किया है in the repayment of loan To financial institutions, banks, governments and debenture holders? If yes, then you have to specify the period and amount of default, and you have to do this reporting lender wise. Yes, आपको इसमें टोटल अमाउंट नहीं दिखाना कि मैंने जी government plus bank plus FI का टोटल अमाउंट कितना मैंने डिफॉल्ट किया, नहीं, आप इसमें दिखाओगे लेंडर वाइज। आपके अगर तीन अलग अलग बैंक्स हैं जिससे आपने लोन लिया हुआ है, तो आप तीन अलग अलग बैंक्स का नाम लिख के वहां पे दिखाओगे कि इसके केस में इतने का डिफॉल्ट है, इसके केस में इतने का डिफॉल्ट है, इसका पीरियड ये है, इसका पीरियड ये है। So it should be lender wise. Okay fine, ये हो गया आपका आठवां पॉइंट। अब आते हैं हम नाइन्थ पॉइंट पे, which is IPO, FPO and term loans. इसमें क्या लिखा गया है? इसमें लिखा गया है कि देखो भाई, आप उठाते हो पैसा मार्केट से in form of IPO, FPO या टर्म लोन्स, वो पैसा आप उठाते हो फॉर अ स्पेसिफाइड पर्पस। तो आपने क्या वो पैसा जो उठाया वो स्पेसिफाइड पर्पस के लिए अप्लाई किया या नहीं, वो आप इसमें बताते हो। किसमें? नाइन्थ पॉइंट में। And if the answer is no, then the details of delay and default आपको यहाँ पे दिखाना होगा। साथ में आप ये भी बताओगे कि इस कंपनी ने उस सिचुएशन को, इनकेस इसने पैसा गलत जगह लगाया या अभी तक लगाया ही नहीं, यूज ही नहीं किया, तो आप ये भी बताओगे कि कंपनी ने क्या प्रोसीजर्स अप्लाई किए, कंपनी ने क्या प्रोसीजर्स अप्लाई किए to rectify the situation. So these are the 9 points. Okay, so हमको 9 पॉइंट्स होपफुली याद हो गए। तो अपना ये सेकंड स्लाइड भी अभी खत्म हो चुका है। अब हम आते हैं अपने थर्ड स्लाइड पे, which is the last slide, जिसमें आपके बाकी के कितने पॉइंट बचे, 3 3 1, 7 पॉइंट्स बचे हैं। आ जाओ, बहुत ही सिंपल, बहुत ही कूल, आ जाओ। 10th point क्या है? 10th point है आपका फ्रॉड। आपका 11th point क्या है? मैनेजर का रेम्यूनरेशन। इस पे एक स्पेसिफिक सेक्शन भी आपको याद हो तो। आपका 12th point क्या है? निधि कंपनीज। निधि कंपनीज कौन सी होती हैं? निधि कंपनीज वो कंपनीज होती हैं जो कि बनाई गई होती हैं to inculcate a habit of saving among its members. So members जो हैं वो उसमें पैसा डालते हैं एंड उसमें क्या होता है, मेंबर्स को ही लोन दिया जाता है। So that kind of company is a Nidhi company. So उसको लेके कुछ स्पेसिफिक लॉ बना हुआ है कंपनीज एक्ट में ही, आपको ये चेक करना होगा इसमें कि वो लॉ कंप्लाई होता है कि नहीं होता है। ओके, सो इन 3 पॉइंट्स को हम कैसे याद कर सकते हैं? फ्रॉड किसने किया? मैनेजमेंट ने किया अपनी रेम्यूनरेशन में by opening a Nidhi company. So सबसे पहला पॉइंट है फ्रॉड। इसमें हम देखते हैं कि क्या कोई फ्रॉड ऑन the company on the company by its employees या ऑफिसर्स या बाय the company. कोई नोटिस हुआ है क्या या कोई रिपोर्ट हुआ है क्या in the concerned financial year, तो आप इसमें वो फ्रॉड यहाँ पे रिपोर्ट करते हो। If the answer is yes, then you have to specify the nature and the amount involved. Yes, आपको याद हो तो इसको हमने स्पेसिफिकली कवर किया हुआ है सेक्शन 143 सबसेक्शन 12 में भी। ये अलग है एंड CARO में जो आपको दिखाना होता है वो अलग है। यस, यहाँ पे ये रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट इसकी आ जाती है। अब हम आते हैं अपने 11th point पे, वो है मैनेजर का रेम्यूनरेशन। यस, सो इसमें आप क्या चेक करते हो? इसमें आप चेक करते हो कि जो मैनेजर को रेम्यूनरेशन मिला है, is it as per section 197 read with schedule 5 of Companies Act. उसमें कुछ लिमिट्स हैं, आपने उन लिमिट्स को कंप्लाई किया कि नहीं किया। इनकेस नहीं किया है तो कितना अमाउंट इन्वॉल्व है जो एक्सेस में पेड है, एंड क्या आपने स्टेप्स लिए हैं to secure the money back. ये हो गया आपका 11th point. अब हम आते हैं 12th point पे। 12th point किसको लेके है? निधि कंपनीज को लेके है। सो ये पॉइंट किस पे अप्लाई होता है? जो निधि कंपनीज है। जो बाकी कंपनीज है उसके केस में क्या लिखा जाएगा कि हमारी जो कंपनी है वो निधि कंपनी नहीं है, सो उस पर ये पॉइंट अप्लाई नहीं होता। ओके, सो निधि कंपनी है तो आप ये पॉइंट चेक करने वाले हो। पहली बात उसमें जो चेक करनी होती है वो ये है, क्योंकि देखो ये क्या करती है कंपनी, ये कंपनी पैसा लेती है, यस, ये कंपनी पैसा लेती है एंड आगे अपने ही मेंबर्स को दे देती है। सो इसमें कुछ फंड रेशियो इनको मेंटेन करना होता है, fund to deposit ratio, net owned fund to deposit ratio इनको मेंटेन करना होता है एटलीस्ट 1/20 का, 1/20 का मतलब कि 5% हो गया। ओके, एंड सेकंड पॉइंट जो आपको चेक करना है कि इस कंपनी में 10% अनएनकम्बर्ड टर्म डिपॉजिट्स हैं कि नहीं है। अनएनकम्बर्ड क्या होता है? जिसपे कोई चार्ज ना हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी ने डिपॉजिट्स को मेंटेन किया हुआ है लेकिन उस डिपॉजिट्स को भी उसने सिक्योरिटी में दे के पैसा उठाया हुआ है, या उस डिपॉजिट्स को उसने सिक्योरिटी में दे के कहीं से कुछ किसी फॉर्म में लोन लिया हुआ है, कुछ भी। सो ये क्या होने चाहिए? विदाउट एनी चार्ज होने चाहिए 10% अनएनकम्बर्ड टर्म डिपॉजिट्स। ओके, ये हो गया आपका 12th point. अब हम आते हैं आपके 13, 14, 15 पॉइंट पे। देखिए वो क्या है। 13th point है आपका रिलेटेड पार्टीज को लेके, 14th point है आपका अलॉटमेंट को लेके, एंड 15th point है आपका नॉन कैश ट्रांजैक्शंस को लेके। इसको आप कैसे याद करने वाले हो? रिलेटेड पार्टीज को अलॉटमेंट किया गया शेयर्स का Without taking any cash. आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, रिलेटेड पार्टीज को अलॉटमेंट किया गया शेयर्स का without taking any cash. So आपका 13 पॉइंट आ गया रिलेटेड पार्टी, 14th हो गया अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स, कुछ भी आ जाएगा उसमें, एंड 15 पॉइंट आपका आ गया नॉन कैश ट्रांजैक्शंस। आइए इनको देखते हैं। रिलेटेड पार्टी, इसमें क्या है, whether all the transaction with the related parties are as per section 177 and 188। आप सबसे पहली बात ये देखोगे कि ये जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस हैं ये 177 एंड 188 से कंप्लाई करती हों। एंड उसके अलावा आप देखोगे कि ये जो RPT है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस हैं, इनको डिस्क्लोज किया गया हो in the financial statements as per applicable accounting standards. That's fine, हो गया आपका 13th point, बस इतना सही है। अब हम आते हैं 14th point पे। इसमें क्या लिखा हुआ है? इसमें लिखा हुआ है कि क्या कंपनी ने प्रेफरेंशियल या प्राइवेट अलॉटमेंट किया है क्या? प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट या प्राइवेट प्लेसमेंट किया है क्या? किसका? शेयर्स का, फुली या पार्टली कन्वर्टेबल डिबेंचर्स का। इनकेस जवाब आता है हाँ तो आप यहाँ पे लिख दोगे, नहीं आता है तो नहीं लिखोगे। तो आप क्या लिखोगे कि हाँ इसने कोई अलॉटमेंट ऐसा नहीं किया। इनकेस जवाब आता है हाँ तो आप ये बताओगे कि इसने सेक्शन 42 से कंप्लाई किया है या नहीं किया है। And whether the amount used for the purpose for which it was raised. जैसे आपने वहां पे आईपीओ एफपीओ के केस में चेक किया था, वैसे आप यहाँ पे भी चेक करने वाले हो कि इसने जो अमाउंट उठाया है whether it has used it for the purpose जिसके लिए उसने वो अमाउंट उठाया था। If not तो आपको अमाउंट कितना इन्वॉल्व है and nature of non compliance यहाँ पे डिस्क्लोज करना होगा। This is your 14th point. ऐसे आते हैं अब हम 15th point पे, वो क्या है? Non cash transaction. उसमें क्या लिखा हुआ है? बस उसमें लिखा हुआ है कि भाई साहब इस कंपनी ने कोई नॉन कैश ट्रांजैक्शन किया है क्या, किसके साथ? डायरेक्टर्स के साथ या उसके कनेक्टेड लोगों के साथ। If the answer is yes तो आपको जवाब देना होगा, if the answer is yes तो आपको जवाब देना होगा कि क्या उसने सेक्शन 192 से कंप्लाई किया है। ओके फाइन। अब आते हैं आपके लास्ट पॉइंट पे। इसमें लास्ट पॉइंट है आपका इसमें registration under section 45 IA of Reserve Bank of India Act 1934। ये बेसिकली डील करता है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज से। So non banking financial companies को इसमें रजिस्ट्रेशन लेना होता है। सो आप 16th point में आप बताते हो, देखो अब इसको कंफ्यूज नहीं करना, पहली बात ये अप्लाई किस पे नहीं होता था? बैंकिंग कंपनीज पे, लेकिन ये नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज पे तो अप्लाई होता है। यस होता है। एंड उसको लेके उसको ये 16 पॉइंट भी बताना होगा कि क्या इसने 45 IA में रजिस्ट्रेशन लिया है of the RBI Act 1934। If the answer is yes तो आप यहाँ पे बता दोगे, नहीं है तो आप क्या बताओगे कि ये इसको एप्लीकेबल नहीं है। सो that's it, ये था आपके 16 पॉइंट्स। उसके अलावा ये दो आपके छोटे छोटे और भी बातें हैं।
ये क्या लिखा हुआ है? <coughs> ये क्या लिखा हुआ है? ये आपको बस लिखा हुआ है कि बॉस इन केस इन 16 पॉइंट में से किसी का भी आंसर नेगेटिव में आता है तो आप उसका कॉज बताओगे, यहाँ पे आप उसका रीजन बताओगे कि आपका उसका आंसर नेगेटिव में क्यों है। ऐसे ही इन केस आप किसी सब्जेक्ट पे अपना ओपिनियन नहीं दे पाते हो तो भी आप यहाँ पे उसका कॉज बताओगे। दैट्स ये लिखा हुआ है इसमें बस। Thank you so much, take care, bye bye.